3 दिसंबर बड़ा शनिवार, मोक्ष देने वाली और पितृदोष को दूर करने वाली मोक्षदा एकादशी। पीपल पर चढ़ा दे यह एक चीज, हर कष्ट दूर करेंगे भगवान विष्णु। मिलेगी पितृदोष से मुक्ति, हो जाओगे मालामाल, खुल जाएंगे तरक्की के रास्ते। ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मार्गशीर्ष मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को मोक्षदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन कर व्रत करने से लोभ, मोह, द्वेष और सांसारिक बंधनों से मुक्ति मिल जाती है। जो मनुष्य यह व्रत करते हैं उनके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं, पापों से छुटकारा मिलता है। पद्म पुराण में लिखा है कि मोक्षदा एकादशी का व्रत करने से जाने अनजाने में किए गए सभी पापों से भी मुक्ति मिलती है और पुनर्जन्म से भी मुक्ति मिल जाती है। जो मनुष्य यह व्रत करते हैं वह सुखी जीवन व्यतीत कर अंत में मोक्ष को प्राप्त होते हैं। यह व्रत पितरों के भी सद्गति दिलाने वाला है। मान्यता है इस व्रत को रख इसके पुण्य को पितरों को प्रदान करने से पितरों को भी मोक्ष मिलता है। जो मनुष्य यह व्रत करते हैं उनके 7 पीढ़ी तक के पितृ तर जाते हैं, उन्हें नरक की यातना से मुक्ति मिल जाती है। इस बार मोक्षदा एकादशी का व्रत 3 दिसंबर दिन शनिवार को रखा जाएगा और व्रत का पारण 4 दिसंबर को किया जाएगा। व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है 4 दिसंबर की दोपहर 1:14 से दोपहर 3:19 तक। हरिबासा 4 दिसंबर को सुबह 11:40 पर समाप्त होगा। हरिबासा समाप्त होने के बाद ही एकादशी व्रत का पारण किया जाता है और द्वादशी तिथि 5 दिसंबर की सुबह सूर्योदय से पहले समाप्त होगी। दोस्तों, इस बार एकादशी शनिवार के दिन है। शनिवारी एकादशी के दिन पीपल वृक्ष का पूजन अवश्य ही करना चाहिए, क्योंकि इस दिन पीपल वृक्ष में भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी के साथ ही पितरों का भी वास होता है। शनिवारी मोक्षदा एकादशी के दिन पीपल वृक्ष का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप इस एकादशी पर पीपल वृक्ष पर चढ़ा देते हैं तो इससे आपको भगवान लक्ष्मी नारायण की असीम कृपा प्राप्त होगी। भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलेगा और जन्मों जन्मों के पापों का भी नाश हो जाएगा।
घर में चली आ रही धन संबंधी समस्या अवश्य ही दूर हो जाएगी, क्योंकि एकादशी के दिन मां लक्ष्मी पीपल वृक्ष में अवश्य ही वास करती हैं। भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से पितरों की भी आत्मा को शांति मिलेगी, पितृ प्रसन्न होंगे। इससे पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होगा और पितरों के आशीर्वाद से बिगड़े कार्य भी बनने लग जाएंगे। पीपल वृक्ष का पूजन करने के लिए सबसे पहले स्नान का स्वच्छ वस्त्र धारण करें। दोस्तों, एकादशी के दिन स्नान के जल में एक चुटकी हल्दी मिलाकर उससे स्नान करें और स्नान करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की कृपा से कष्टों से छुटकारा तो मिलता ही है, साथ ही वैवाहिक जीवन सुखमय बनता है और जिनके विवाह में अगर विलंब आ रहा होता है तो वह भी दूर हो जाता है और जल्द विवाह के योग बनते हैं। स्नान के पश्चात शुभ रंग के वस्त्र पहने। आज के दिन भूलकर भी काले, कत्थई, नीले यानी कि ब्लैक, ब्राउन और ब्लू कलर के कपड़े ना पहने, क्योंकि इन्हें अशुभ माना जाता है और भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन सदैव शुभ रंग के वस्त्र पहनकर ही करना चाहिए। अब आप एक लोटे में शुद्ध जल लें। पीपल वृक्ष का पूजन करने के लिए आप पीतल का या तांबे का लोटा लें। अगर यह ना हो तो स्टील का भी आप लोटा या कोई पात्र ले सकते हैं, लेकिन भूलकर भी कांच का, चीनी मिट्टी का या प्लास्टिक का बर्तन ना लें। अब जल लेने के पश्चात आपके घर अगर गंगा जल है तो इस जल में थोड़ा सा गंगा जल भी मिला लें। अब दोस्तों, आपको इस जल में 2 बताशे डालने हैं। अगर बताशे ना हो तो आप एक चम्मच शक्कर डालें और उसे चम्मच की सहायता से इसमें अच्छी तरह से घोल दें। अब दोस्तों, आप इस जल में एक चुटकी हल्दी और एक चुटकी कुमकुम डालें। कुमकुम यानी कि पूजन में इस्तेमाल होने वाली लाल रंग की रोली या सिंदूर। अगर वह ना हो तो आप लाल चंदन भी डाल सकते हैं। अगर दोस्तों आपके पास पुष्प हो तो आप इसमें 2 पुष्प डाल दें। अगर लाल रंग का पुष्प हो तो इसमें लाल रंग का पुष्प डालें, क्योंकि लाल रंग मां लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है और लाल रंग सौभाग्य का रंग भी होता है। इस तरह जल का पात्र तैयार करने के पश्चात दोस्तों अब आप पीपल वृक्ष पर जाएं। अगर आपके घर के पास मंदिर हो और मंदिर के पास पीपल का वृक्ष हो या मंदिर में हो तो आप उस पीपल वृक्ष का पूजन करें। कोशिश करें कि सुनसान स्थान वाले पीपल वृक्ष का पूजन ना करें।
क्योंकि भगवान ने पीपल वृक्ष में सभी को स्थान दिया है। पीपल वृक्ष में जहाँ सभी देवी देवता और पितृ होते हैं, वहीं पर पीपल वृक्ष में भूत प्रेत का भी वास होता है। इसलिए अगर आपके घर के पास मंदिर में या फिर चहल पहल के स्थान पर पीपल वृक्ष है और सुनसान स्थान पर भी पीपल वृक्ष है और आपके पास ऑप्शन है, तो आप मंदिर वाले पीपल वृक्ष का ही पूजन करें। जो पीपल वृक्ष बिल्कुल जंगल में निर्जन स्थान पर होता है और जिसका पूजन नहीं किया जाता, जहां चहल पहल नहीं होती, उस पीपल वृक्ष पर नहीं जाना चाहिए। दोस्तों, अब यह जल आपको पीपल वृक्ष पर अर्पित करना है। अगर पीपल वृक्ष के आसपास खुली जगह है तो आप पीपल वृक्ष के पास ऐसे खड़े हों कि आपका मुख पूर्व दिशा की तरफ हो। अब आप पीपल वृक्ष पर धीरे धीरे जल चढ़ाएं। पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाते समय भगवान विष्णु जी के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें। दोस्तों, मंत्र का जाप करते हुए आपको धीरे धीरे पीपल वृक्ष पर यह जल चढ़ाना है। जल चढ़ाने के बाद जल के पात्र में अगर पुष्प, बताशा या थोड़ी शक्कर रह जाती है तो उसे आप हाथ से निकालकर जल के स्थान पर ही डाल दें। जल चढ़ाने के पश्चात जल चढ़ाने के स्थान से ही आपको पीपल वृक्ष की 11 परिक्रमा करनी है और परिक्रमा करते समय भी आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते रहना है। जल चढ़ाने के पश्चात भगवान श्री गणेश को प्रणाम कर भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रणाम करें और पीपल में स्थापित समस्त देवी देवताओं को प्रणाम करें और जाने अनजाने में की गई सभी गलतियों की क्षमा मांगें। अब आप पापों से मुक्ति दिलाने की भगवान जी से प्रार्थना करें। आपके जीवन में जो भी समस्या चल रही है, मन ही मन वह आप भगवान जी से कहें और उन समस्याओं को दूर करने की, कष्टों से मुक्ति दिलाने की प्रार्थना करें। इसके पश्चात पितरों की आत्मा की शांति की प्रार्थना करें और पितृदोष से मुक्ति दिलाने की भी भगवान से प्रार्थना करें। दोस्तों, पीपल वृक्ष में भगवान लक्ष्मी नारायण का वास होता है। इस तरह आज के दिन पीपल वृक्ष का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण की असीम कृपा प्राप्त होती है और घर में चली आ रही धन संबंधी समस्या जल्द ही दूर हो जाती है। घर में सुख समृद्धि और शांति का वास होता है। घर परिवार में खुशहाली आती है। पापों का नाश हो जाता है। पापों से मुक्ति मिलने के बाद दुर्भाग्य भी सौभाग्य में परिवर्तित हो जाता है।
साथ ही पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, जिससे पितृ प्रसन्न हो अपना आशीर्वाद देते हैं और पितरों के आशीर्वाद से बिगड़े कार्य भी बनने लग जाते हैं। पीपल वृक्ष में भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही समस्त देवी देवताओं का वास होता है और इस तरह पीपल वृक्ष का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही समस्त देवी देवताओं की भी कृपा प्राप्त होती है और ग्रह बाधा, ग्रह पीड़ा भी दूर होती है। दोस्तों, इस तरह पीपल वृक्ष का पूजन आपको सूर्य उदय होने के बाद और सूर्यास्त से पहले ही करना है। अगर आप सूर्यास्त से पहले पूजन नहीं कर पाए हैं तो सूर्यास्त के बाद रात 8 बजे तक आप पीपल वृक्ष का पूजन कर सकते हैं, लेकिन सूर्यास्त के बाद आपको पीपल वृक्ष पर जल नहीं चढ़ाना है। आप सूर्यास्त के बाद पीपल वृक्ष के पास एक दिया जलाएं। इसके लिए आप घी का दिया बनाएं। जी हाँ दोस्तों, आज के दिन आपको तेल का नहीं बल्कि घी का दिया पीपल वृक्ष पर जलाना चाहिए, क्योंकि आज हम यह दिया भगवान लक्ष्मी नारायण के लिए जला रहे हैं। इसके लिए आप एक मिट्टी का दिया लें या फिर एक आटे का दिया लें। आटे का दिया अगर ले रहे हैं तो बिना नमक का साफ मड़ा हुआ आटा लें और उसका दिया बनाएं। अब इसमें रुई की बाती लगाएं और घी भरें। दिया आपको इस प्रकार जलाना है कि दिए की बाती की जो लौ है वह पूर्व दिशा की तरफ होनी चाहिए। इस तरह दिया जलाकर आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का कम से कम 11 बार जाप करें और फिर इसी तरह प्रार्थना करें। ऐसा करने से भी भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त होती है। लेकिन ध्यान रखें, रात्रि 8 बजे के बाद पीपल वृक्ष का पूजन ना करें। पूजन करते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। महिलाएं सिर ढककर ही पूजन करें, कन्याएं हैं उन्हें भी सिर ढककर ही पूजन करना चाहिए। झूठे मुंह से पीपल वृक्ष के पास ना जाएं। अधिकतर हम बच्चों को साथ ले जाते हैं, लेकिन बच्चों को भी साथ ले जाते समय ध्यान रखें कि बच्चों का मुंह झूठा ना हो। पीपल वृक्ष पर जो दिया जलाया है उससे आरती ना लें। सूर्यास्त के बाद पीपल वृक्ष का स्पर्श ना करें। जो जल चढ़ाया है उसे अपने माथे से ना लगाएं। पीपल वृक्ष का पूजन करते समय इन बातों का विशेष ध्यान रखें। आज के दिन इस विधि से पीपल वृक्ष का पूजन कर भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारे और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.